हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऊंझा मंडी के ताज़ा भावों के बारे में। तो दोस्तों, आज है 15 मार्च 2024 और आज के दिन ऊंझा मंडी के अंदर विभिन्न फसलों के भाव क्या रहे उसी के बारे में आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। नमस्कार साथियों, मेरा नाम करण है और आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में स्पेशली जीरा और इसबगोल के भावों के बारे में चर्चा करेंगे और साथ में सरसों के भाव में क्या उतार चढ़ाव रहा उसके बारे में भी आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं जीरा की। तो दोस्तों, जीरा अठारह हज़ार रुपये से लेकर बत्तीस हज़ार रुपये तक बिका है और जीरे के अंदर तीन चार सौ रुपये की गिरावट है वो देखने को मिली है पंद्रह मार्च को। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं धनिया बीज की। तो धनिया बीज पाँच हज़ार से लेकर ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसबगोल की। तो दोस्तों, इसबगोल के अंदर थोड़ी तेज़ी देखने को मिली है। इसबगोल चौदह हज़ार से लेकर बीस हज़ार पचहत्तर रुपये तक है वह आज प्रति क्विंटल के हिसाब से ऊंझा मंडी के अंदर बिका है। वहीं बात करते हैं अजवाइन की। तो दोस्तों, अजवाइन ग्यारह हज़ार से लेकर बीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। वही बात करते हैं सरसों की। तो दोस्तों, सरसों के अंदर आज थोड़ी तेज़ी देखने को मिली है। सरसों चार हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये से लेकर पाँच हज़ार पचपन रुपये के बीच में बिका है। और मेथी के बीज की अगर हम बात करें तो पाँच हज़ार तीन सौ पचपन रुपये से लेकर पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस भावों से आपको अपनी फसल बेचने में मदद मिली होगी। और अगर आप किसी और मंडी का भाव जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। हम।